जंडर डिस्क्रिमिनिशन लिंग भेदभाव और लेंगिक असमानता ये हमारे समाज में इस्तरिपुरुष संबंधों की एक कड़वी सचाई है इस जोलंशील मुद्दे को लेकर बहुत सारे अंदोलन होते हैं समाज के अस्तर पे, राजनीती के अस्तर पे, सुतंतरस्तरों पे लेकिन जब ये समस्या और इस समस्या के प्रती लोगों को जागरूख करने का जजबा जुनून ने बदल जाए तो उस जुनून से एक शक्ति निकलती है जिसका नाम है राइडर राकेश राइडर राकेश जी आज आप हुमारे साथ हैं आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे कारिक्रम में सर सबसे पहले तेड़े उंगली आपको सलाम करता है आपके इस मिशन के लिए सर आपसे पहला सवाल राइडर राकेश कौन है आपके सामने जो भी है सर मेरे कहने का मतलब यह है कि यह राइडर बनने की जो आपकी यात्रा है यह कहां से शिरू हुई इसके बारे में थोड़ा सा हम जानना चाहेंगे आपसे मैं क्या कहूं मतलब मेरे क्याल से मेरे हर मेरे जीवन के अब तक के सभी स्टेप्स का उन तमाम प्रक्रियाओं का जहां से मैं गुजरा हूं उस सब का योगदान होगा और इमिडियेट अगर वजह जानना चाहते हैं तो इमिडियेट वजह यह है कि दो हजार तेरह में कुछ समय में दिल्ली में तेजाब के सर्वाइबर्स से मिला था जिनके उपर तेजाब हमले हुए तो उसके बाद मेरे चिंतन प्रक्रिया स्टार्ट हुई कि ऐसी मानसिक्ता कैसे बनती है जो दो दिन या दो पल पहले तक कहते हैं कि तुम्हारे लिए ताज महल और आकास चांद सब एक साथ तुम्हारे सामने रख देंगे फिर ऐसा क्या होता है कि दो दिन बाद या दो पल बाद जो यह तिजाब फेक देते हैं दो लीटर चार लीटर पाच लीटर तो ऐसे कुछ लोगों से मिलने के बाद उस प्रक्रिया में गुजरने के बाद ये मैंने सोचा कि मैं देश में घूम के ये जानने की कोशिश करता हूँ लोगों से मिलके कि आखेर एक तो ये मानस कैसे बनता है और दूसरा इसकी ट्रेनिंग कहां होती है इतनी सी बात दिमाग में आई थी, लेकिन उसके बाद थोड़ा और सोचना शुरू किया, क्योंकि इस सोचने में, मतलब ये खयाल आने में, ये एक्टूबर 2013 में ये खयाल आया होगा, और मार्च 2014 में शुरू हुआ, तो तब तक काफी समय था, जो भी 4-6 माईने का समय था, उस दौरान फिर बहुत सी चीजन दिमाग में आती गए, जोड़ता गया आपका ही मसले आते गए, और उसमें एक महत्पूर्ण बात ये थी कि कानून भी तुरत बदला था, नए रेपलाव आये थे एंडिया में, 2012 दिसंबर दामनी कांट के बाद, तो उसके बाद भी ये देखा गया कि घटना है तो हो रही है हमारे अगल बगल उस तरह की, अच्छा, फिर समाज में हम सुनते हैं, आते हैं, अपने अगल बगल में देखते ही हैं कि ब्रून की जाच करवा के और फिर डिसिजन लिया जाता है कि रखना है या खतम करना है, तो ये सारी चीजें भी तो चली रही हैं साथ में, ये भी ख्याल आया कि यार मतलब हमारे देश में 1961 में एक कानुन मना था, जिसके हिसाब से दहेज लेना प्रतिबंदित है, लेकिन उसके बाद भी देख रहे हैं कि जितनी शादियों में सामिल हो रहे हैं साम में दहेज और ये सिर्फ मेरी बात नहीं है, मेरे तो कुछ ऐसे लोग हैं कि हाँ वो दहेज नहीं लिए या बाकियों को भी डिस्करेज करते हैं, पर वो इतने नहीं हैं कि आप गिना सकें, महले में दो एक भी नहीं मिलेंगे, और कानुन है, बलातकार के खिलाफ कानुन है, तेजा इस देश में खुलेयाम नहीं मिलना है, ये कानुन है, फिर और अब एक नया कानुन उत्तर प्रदेश में आया है, और वो बड़ा शांदर कानुन है, इसको आप एंटी रोमियो स्कॉट, तो रोमियो कौन है, क्या था, इसके बारे में फिलहाल हम छोड़ देते हैं, हम यह नहीं मान लेते हैं कि कानुन बनाने वालों ने या इस पर अमल करने जो लगे हैं, वो यह बानते हैं कि रोमियो छेड़ चाड़ करता है, तो छेड़ चाड़ करने वालों को पकड़ना चाहिए, नहीं, तो इन कानुने के बाबजुद देख रहे हैं, छेड़ चाड़ हो बात में पता जलता है रहे वो तो सगे भी भाई बहन थे ऐसा भी पता जलता है दोस्त थे पती पत्नी थे तो इसलिए यह जोर इस बात पे थोड़ा जादा हो गए क्योंकि अभी यह एकदम रीसेंट है ताजा है लेकिन हमारे देश में तेजाब नहीं मिलने का भी कानून है जो 2013 का है देश नहीं लेने का कानून है वो 1961 का है अठासी सतासी का यह या बेरासी का वो ठीक से मुझे याद नहीं वो भी है भुण की जाच करवा के जो हत्या की जाती है अब भुण की जाच करना अपने आप में अपरा गए सभी जो रेडियो लोजिस्ट है उनको अपन दनिया पराद है, इतने साल की सजा होगी, उसके बाद भी चीजें चल रहे हैं, और ऐसे लोग, मेरी तो छोड़ी है, हम सब के अगल बगल मेरोस प्रोडोस में सुनने हुआती है, तो इन सब से एक सरिंखला बनी, फिर मुझे यही लगा कि यार यह बक्का गोंगे देखा ज अच्छा रहे हैं, हम सब जो अगर, बाल बच्चों गैसी पालता हैं, और हमारा दावा भी है, इस समाज में कोई नहीं कहेगा कि हमारा बच्चा अपराद ही है, कोई नहीं कहेगा, और अपराद करने पर जो जमानत मानत करवाया जाता है, जो राहत दिलवाई जाती है, व उसको अपनी बात कहने का पूरा अधिकार है, वो सिर्फ आरूपी है, हम उसको आरोप लगने से अमभलात कारी नहीं मानते हैं, लेकिन एक शक्त तो जाती है न उधर, डाउट में आ जाता है, तो डाउट में आ जाता है, तो उस डाउट को समात करवाने में किसका सबसे ज़ जाता सा एक एक एकदम कह गयता है, इंपिरिकल एक स्टड़ी करने दिया जाए, मैं कि टाबों में फिलहाल नहीं ठाहरना चाहता है, उसको बादे शोड़ाता है, सर आपने लेंगिक असमानता के विरुद्ध लगभग पूरे देश में आत रहें की है, ये समस्या क्या इस मान सकता की समस्या भी होती है, और चुकि मान सकता की जड़े समाज में काफी गहरी हैं, तो उस पर रिप्रेक्ष में देखे, तो शायद एक समाजिक समस्या भी है ये मतलब मैं जो है, पहले आपने जो प्रशन पूछा है, उसमें टर्म का इस्तेमाल हुआ, मैं उसको थोड़ा साफ करना चाहता हूँ, लेंगिक असमानता, क्या ये लेंगिक है, मतलब मैं जंडर की बात कर रहा हूँ, जंडर को हम लिंग या लैंगिक या लैंगिकता कह सकते हैं, कह तो नहीं सकते हैं सर, लेकिन चुकि हमारा भारत सरकार का जो राजबाशा आयोग है, वो इसको इसी टर्मोलाजी से जानता है, तो इसलिए, क्योंकि यहां पर जो कानून बनाने वाले लोग हैं, जिनके उपर पालन की जिम्मेदारी है, वो सब इसी मानसिकता में है, वो बहुत अच्छे बात कहीं ज़रापने, कि ये लैंगिक समस्या है, लैंगिकता है, जैसे लैंगिकता कहता है, एक को छोड़ के ब बात कौन करेगा हां चलिए लेकिन मैं यह कहूंगा कि आगे से इस तरी पुरुषभेद भाव की रूप में कहता हूं तीसरे को चलिए जेन्डर ही कहता हूं मैं जो जेन्डर का जीवन में वो एक परिपाटी होती है हम उसमें शामिल हो जाते हैं धारा बह रही है चोटे-चोटे नाले मिल लेते हैं तो हम नाले हैं वो पतनाले हैं वो समाज की परिपाटी है उसके हिसाब से चलते रहते हैं यह चीज़तर पहले प्रथा थी अब यह परमपरा हो गई है अब ठीक है वो जैसे भी कहें आप अब क्या है कि हमने कभी नहीं सोचा कि कि किस दिन हमको गाली देना आ गया कोई भी खड़ा हो कि यह कहें कि उसने अपने जीवन में कभी अपसब्द नहीं बोले और गाली नहीं दी तो बड़ा यकीन करना दूस्त बहुत दूस्कर होगा तो आ कहां से गया क्योंकि पिता ने सिखाया तो नहीं था मातन ने नहीं सिखाय था कि बेटा यह काम करो उन्हों डाट जरूर दिया था सायद कभी लेकिन फिर भी हम सीख गये कैसे सीख गये कि पिता ने हमको तो डाटा लेकिन हमारे सामने हमारे पीछे उन्होंने कहा वो भी कहा था तो एक रिवाज बन गया और मैं इसकी उसमें नहीं जाओंगा कि कौब हुआ कहां से हुआ किस जगे ऐसा आता है हम जान रहें कि यह गरबड है न तो छोड़ दिया जाए जान रहें तो हम हमारा पूरी प्रक्राकेस जो जेंडर की प्रैक्टिस है कि उसको देखें तो जितने चेतन से लोग हैं हम मैंसे यह समाज केते हैं समाज का चेतन का वो देखें वो दहज लेता है क्योंकि चेतन तो वह ही हमको कहता है यह लीडर्स है सुसाइटी के बूरोक्रेट्स हों कि वैज्ञानिक हों अकादमी जगत में हो मनुरंजन जगत में हों राजनीती में हों कि न्याय ववस्था में हों कि दहज लिया हुआ जज दहज के खिलाब क्या जज्मेंट देगा इस नहीं आप दूढ़े कितने आपको मिलते हैं तो अब इस प्रकार ये इन सब आचरों से मिल यूलकर ग्यान का उत्पादन हो रहा है और इन सब के आचरन से एक प्रक्रिया तयार हो रही है हम उसमें सामिल हुए जा रहे हैं और जब जान बूज करके समझदार लोग इस तरह के काम करते रहेंगे तो हम बाकियों को क्या कह देंगे तुम मत करो हमारे ले ठीक है यही हो रहा है आज मैंने यात्रा शुरू की थी पंद्रे मार्च 2014 को राइट फॉर जिंडर फ्रिड़ मैं उसी साल मैं के किसी तारीक को दूसरी तीसरी हपता में हमारे देश में प्रधानमंत्री नहीं आए और आते ही बहुत जल्दी उन्होंने एक बात कही बहुत बड़ी बात शांदार बात कही बेटी बचाओ पुरादेश में तहलगा मका लोग गहर है कि कितना हमारे प्रधानमंत्री कांसर्ण है मैं भी उनका सुममान करता हूं इस बात के लिए पर मैं ये जानना चाहता हूं कि प्रधान मंत्री ने ये बताया क्या की बीटी को किन से बचाओ 70 साल में जिसको वो 70, 70, 70 साल गिनाते हैं वाकई वो 70 ही साल है 70 साल में ऐसी नौबत कैसे आईगी बेटी बचाओ बेटियों का जाने का सिलसला कैसे ये रफ़तार कैसे पकड़ी सेब दाइगर का मतलब तो समझ आता है बाग बचाओ उसका आर्थ समझ में आता है कि हाँ, उसको शिकारियों से बचाना है, ब्रस्ट वन तंतर से बचाना है, वाइल लाइफ से जुड़ी ब्रस्ट आचार है, उससे बचाना है, ये इस गिरों से बचाना है, इधर बेटी को किन से बचाना है? बीटी पढ़ाओ बीटियां पढ़ रहे हैं बीटियां पढ़ नहीं तो उनको घर में युण गुशाओ उसको बाहर नौकरी क्यों नहीं दो उसके लिए कजिया दान योजना क्यों चलाओ नहीं जितनी सम्मानित सरकारे हैं और अब तो मासाला मैं कहा रहा हूँ कि हमारे देश में इत्ती बड़ी सरकार है जिदर देखें सरकार है तो हमारी सरकार को यह बात सोचनी चाहिए ना कि कन्यादान योजना क्यों चलाए हैं हम उस समाज में रहते हैं या पैदा हुए जहां पर घर घर में बेटी के आगमन पर कहा जाता है लक्षमी आई है और बेशक कहते हुए जुबान का स्वाद का सैला हो चेहरे की भंगे मां कुछ उसमें प्रसंदता कम हो या ना हो लेकिन कहते जरूर है कि लक्षमी आई है बेटी के आने पर तो अगर लक्षमी है वो तो दान कैसा और लक्षमी है तो क्या है हम बेटे के आने पर कुछ कुभेर उवर जैसा कहते है कुभेर कार्थि गणे इस्ट्री अट सप्तर हीजार है उनमें से किसी का कहते है है तो और हम साक्षात यह कहते हैं कि कन्या देवी हैं नारी देवी है तो अगर वो देवी है तो उसका भाई मनुस्ब कैसे हो सकता है या कुछ वो कैसे और कोई जीव हो सकता है तो नहीं वो तो डिसिजन मेकर है वो तो एक लड़का है उसके पैदा होने पे तो आप कहते हैं, न कुल का चीराग है राइफल से गोली चलती है, ठाली पिटी जाती है, बहुत सारे रिवाज देश में घूम करके देखा है, हर भाशा में देख लिया सर क्या ये जिन चीजों के आप बात कर रहे हैं, जिस तरह की मन सिक्ता क्या बात कर रहे हैं आपने तमाम यात्राएं की हैं, आपके पास अंभव बहुत जादा हैं, क्या ये धक्षिन से लेके उत्तर तक सरवव्यापी समस्य है, कमोवेश हर जगह ये इस्त्ति है भाई, मैंने तो अभी तक जहां तक देखा है, सबी जगह है, जनित जो व्यभार है और जो आपक्ति पैदा करता है, वो सब जगह है हाँ, कहीं कुछ जादा प्रकर है, कुछ दबा है, कहीं कोई चीज जादा है, कहीं कोई चीज कम है लेकिन, है है, बहुत है, मतलब क्या बता हूँ, जो चीज जैसे रड़के या विशल मारते हैं, वैसे विशल वो केरला उन्वस्टिवी में मारते है, दहेज इस देश में सबसे जादा केरल वे हैं, दहेज प्रता, लेकिन वहीं पर आपको संठानों में भी औरतें जादा मिलेंगी, या जो political representative अगर हैं, तो वाकई हैं वो, बदले में पती काम नहीं कर रहे हैं, मतलब सरपंचपती टाइप सिस्टम नहीं है, विधायक पती टाइप सिस्टम नहीं है, बिहार में विधायक पती भी हैं, तो पर अट दा सेम टाइम घर पे जो चीज में फेस करनी ह होती है, वो करनी होती है, जो जिस violence को institutional कर दिया गया है, फैमिली सेट अप के तहत हो गया है, वो उसका हिस्सा या उसका अदूस परिणाम, वहां भी एक जेंडर को जहलना पड़ता है, जाहिर है, वो अरते हैं, और child marriage, आप कुछ भी ले लिजे, आप बेटे की चाह ले लिजे, मान सिकता तो है न जी, मान सिकता है तो वो घटना है तो होंगे न, अब वहां भी लोग इसी परंपरा का वो निर्वाह कर रहे हैं, जहां पर घर का परधान एक खास जंडर का है, जो पुरुश है, तो फिर उनके साथ, वो अपने हिसाब से सुविधा से कर रहे हैं, आपके पास, जैसा मैंने कहा था पहले, कि परंपरा में चीजें चल रही हैं, वो एक धर्रा बन गया है समाज का, आपकी शादियां कानून के हिसाब से नहीं हो रही है, वो परंपरा के हिसाब से हो रही ह वो एक खास परंपरा के हिसाब से हो रही है तो जब ये दोनों चीज़ें जैसे मृत्यू और जन्म और शादियां ये तीन आपके जीवन के महत्पूर्ण स्टेज है ना इन तीन महत्पूर्ण स्टेज में वो जाति बार वरस्ता बने लिए रोल भूमी का तया है जाति कहीं साब से तया है और जंडर कहीं साब से तया है ना धान छीटने और माटने का जो काम है वो नाई ही करता है क्रता है ना, शादी में गीत गाने का काम औरतें करती इन और गहना सौपने का काम पूरुस करता है, सभी रिवाज में, यहां से वहां तक, तो ये परंपरा है चल रही हैं, और हम परंपरा प्यादारित समाज हैं, ठीक है न? भीवे目 द सब्सक्राइट है तो इन संस्कारों के रहते रोल कहा तूट रहे हैं रोल नहीं तूट रहा ना लड़कियां बाहर निकल के काम कर रहे हैं वो मुलब CEO हैं कि वह बूरोक्राइट हैं देश चलने के लिए कैसा राश्त पती बन गए है अब और क्या कहें हवाई जाज में पता जलता है कि 6 के 6 किरू मेंबर लड़की हैं यह और आराम से 1200 आद्वी अपने एक जगे से दूसरे जगे चले जा रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है तो क्या जी यह सर्फ एक्जांपल देने के लिए रहेंगे क्या कि इसका सामानी करण होगा कन्या द्यान योजनाय बंध होनी चाहिए ना कितनी डेरोगेटरी है एक मनुस्य को कोई कोई दान कर सकता है अपने संदान को दान कर सकता है दान हमेशा वस्तू का होता है कि दान बुश्टूगा होता है लेकिन हम उस जीगर के टिकुड़े को जिसको पाइदा करते हैं बहुत लार प्यार से आधुनिक आधुनिक गार्जियन या आधुनिक अभिवाब को मातां पिताओं के लिए ये बात सोचने के लिए है वो तो बहुत प्यार करते हैं वो तो आपकी नजर में इस्तिति कह रहे गई इसलिए इन परों-परों से फिर टक्राना पड़ेगा तब यह विवस्ताइं टूटेंगी बलातकार एक दिन में नहीं होता नहीं एक दिन में या कोई अभी तुरत ताई कर लेंगे का मलातकार का मला हमारे दिजैन में को भी ख्याली लेकिन कैसे आता है वो प्रक्रिया कैसे तैयार होती है वो निर्मान कैसे होता है तो जब हम सोचते हैं हम अपने घर में बच्चा की पाइदा होने पर जब हमारा बच्चा साल लेड़ साल का हो जाता है और अपनी जरूरत बताने लगता है ममी मच्छर काट लिया पापा त हम यह सब यह कि एक झाल कारते हैं में कि उसमें फेरल में पाते हैं कि अगर मेल साल कि उम्र तक आते आते इतना निरभीक निडर बे शरम कॉन्फिडेंट हो जाता है कि किसी दीवार सड़क में हिर पेड़ कोई दिक्कत नहीं होती और उसी उमर में बेटियों को को एक दूसरे ट्रेनिंग देते हैं वो पांस साल को उमर तक आके बन्यान अगर पहनी है तो उससे भी गुटने ढखना के ट्रेनिंग अपने आप पानिंज का सीना नहीं चाहिए कि मैं इस बलातकार की बात कर रहा हूं जो एक खास जेंडर बेस्ट जो है कि बलातकार तो लोग हमारे संसाथनों के साथ भी कर रहे हैं जो बात हो रहे थी लेकिन बलातकार यहां मैं इस बलातकार की बात कर रहा हूं जो जेंडर जनित पावर का इंजन भी नहीं चाहिए, उसके लिए क्या चाहिए, सबसे पहली शर्त है बेशर्मी, बेशर्मी चाहिए, और जिसको आपने एक इंची की ट्रेनिंग दी घर में अपने, वो अगर अपने आपको जागर के खुद से स्ट्रगल करके नहीं मुक्त हो पाया उससे, त जिसको आपने ये वाली दूसरी ट्रेनिंग दी थी, जो लड़की है, आप देखे उसके जन्दिन पर खिलोना क्या देते हैं, आप जाए किसे दुकान में कई एक साल के बच्चे के लिए खिलोना चाहिए, तो पुछे का लड़का है की लड़की, आपने मनुस्य का तो त जेंडर तही कर दिया है, सभी आपसर, नहीं, खिलोनों का भी जेंडर तही कर दिया है, आपने, क्या देखे आते हूं, गैस का सिलिंडर वाला सेट, चुटी-चुटी डेगची और भगोना और चाही की पद्धी टाइप, जिसमें अगले ही दिन सुबह उठ करके वो, वो क्यों अपनी मम्मी को देख रही होती न, ऐसे करके बच्पन से ही पैदा होते ही, रोते हैं, हस्ते गाते कि मम्मी सिलिंडर से खेल रही है किचन में, तो यह फिर उस खेल में, वो अगले दिन डेड़ इंची के सिलिंडर से, बड़े के नेक्स डे जब रैपर खोलते हैं, तो डेड़ इंची के सिलिंडर को साड़े चोदह की जो की सिलिंडर से रिलेट करते हैं, और उसी खेल की तरफ अग्रसर होता है, तो जहनियत तैयार की जा रही है, मुझे, मैं इस चक, मैं आपका ये जबाब नहीं देंगा, कि ये साइकोलोजिकल है, कि सोचल है, कि एकॉ के लिए चोड़ देता हूँ, वो आप लोग करें, आप अकादमिक जगत के लोग वो काम करें, आप अच्छा काम करते हैं, आप लिखते हैं, समझा देते हैं, बहुत अच्छी बात है, आप करें, हमारा मार्क दरसंग करें, किस खिते में जाएगा उस खिते में डालनें इ और किसी लड़के के कनपटी में सटा दिया होगी अपने बाप को बोलो मेरे पापा से दहज नहीं लेंगे तो गोली मार देंगे या किसी लड़की वाले ने किसी लड़का वाले के कनपटी पर रिवालवर सटाया होगी कि अगर दहेज नहीं लिए तो तुम्हारे बच्चे का आपारण कर लेंगे नहीं ना दहेज में थोड़ी कमी रह जाती है तो इन में से कुछ हो जाता है किसने जब बरदस्ति दिया है यहां तो हम देखते हैं हमारे अगल बगल में लोग प्रेम करते हैं कि शादी का टाइम आता है तो बहुत से लोग मुझे बैंगवर में मिली एक स्टोरी मेरा दिल दहला दिया कि आप प्रेम खुद करते हैं शादी किस करने के समय हो माइड़ी इस लिटल ओल्डी कांड़ परसंग लिटल ओल्डी इस ट्रेडिशनल यह नो मेरे घर में मामा की ही चलती है कोई नी दहेश थोड़ी ने देखता है लोग नोट थोड़ी गिंता हुआ देखे का गाड़ी दिख जाती है एंकल को बोलना ही गाड़ी देते हैं क्या तरीका है और रोना रो रहा है कि दहेश चल रहा है आपको को गर्दन में हाथ लगा के कह रहा है कि दहेश बाली शादी में जाईए कि कुई लाइन में लगा के ले जा रहा है जैसे रिवाल्बर लगा देवां सिलेंडर करके हाथ पटारे चल साधी पे चल आप नहीं जाएए देखिए उसकी साधी में रंग में बंग होता है कि नहीं पचास करोड ना खर्चा करे कोई देखने वाला नहीं रहेगा आप सपोर्ट दे रहे हैं इस काम को कॉंटिन्यू करने के लिए हम सब दोशी हैं हम सपोर्ट दे रहे हैं आप सूची कितने कितने सामान्य साधियां जो सामान्य हमारे जैसे समुदाय समाज में जो साधियां हो रही है हमारे रिष्तेदारियों और परोस में उसका भी खर्च कर रहा है कि छोटी राशी है कि उस बीस लाट में अपनी बेटी को आप दे कर गे उसको किसी अपना कंपनी छोटा लगा लेती को काम करती सी यो कहलाती दो तिन ठों हेलपर भी रखती आप वो नहीं करेंगे उसके पैदा होने के दिन से आप क्या करें रेकरिंग एकाउंट चलाएंगे और हमारे देश की जो नीतियां है पॉलिसी देखे क्या जीवन सु कन्या कन्या दान योजना कन्या दान योजना मुख्यमंत्री अपना फुट्ट टंग वाए हुए उस कैसे बेटी बचेगी मंत्री बने बाठे कहाँ बेटी बचेगी किस बात के लिए बचाना है आग देवी को बचाने की जरुरथ पढ़ती है देवी को बचाने की विजरुत पड़ती तो काहे पाखंड खरते हैं फिर पूजा करने क्यों जाते हैं देवी तो ताक्तवर होगी ना अब दुरगा पूजा साल में दो बार यहां पे नवरात्रा होता है इस देश में बहुत संख्यक आवादी करती है जो कहते ना यहां बह परंपरा का देश है उस परंपरा में नौनों दिन साल में अठारा दिन उपवास करते हैं लोग कम से कम हलाकि वैसे लोग हर हफ्ते भी करते हैं बहुत सारे दिन आते हैं एक आदिसी वगरे भी कही आता है संडे आता है मंगल आता है ब्रस्पति शुक्र सब आते हैं लेकि तो किसके नाम पर मिलता है शक्ति के नाम पर, दुरुगा के नाम पर, वो क्या है? ताकत देती हैं आपको, उसके दम पर आप बहुत कुछ कर जाते हैं, वो शक्ति आपको, तो उसके दम पर जब आप कर जाते हैं, तो उसको क्यों नहीं करने देते भाईया, उसका दान कैसे स समभब, नहीं, 18 साल की या 16 साल की किसी लड़की को अपनी फ्रेंड के बड़े में जाना हो, भारत यही नहीं है, पहले तो यह मैं साफ कर देता हूँ, लोग जो समझ रहा है ना कि भारत यह दिल्ली में जो है, और बंबई में, और कुछ सहरों के किसी खास इलाके में, यह कि हम इडुस्तान थोड़ी है, हिण लिबरल हो गया है, लेकिन वो हम को हिण दुस्तान नहीं दिखा, वो बहुत छोटे-छोटे कोने हैं, वो बहुत छोटे-छोटे आप वर्चुल मीडियम है ना आपके पास ये वर्चुल दोस्ती का फोरम सब है सोसल मीडिया प्रेटफॉर्म्स वहाँ के हालत देखिए यहीं कि सर्फ यहां नहीं है जमीन पर नहीं है और यह सब एक पाखंड के तहत institutionalize हो गया है मैं अकेला आदमी थोड़ी हूँ मैं पहला गया हूँ हम पता नहीं करोडों लोग जंडर के लिए लड़ रहे है इतने भारी भारी काम हुए हैं इतने अधिकार दिलाए हैं वोट के अधिकार दिलाए हैं सड़क पर चलने के अधिकार दिया हैं काम का अधिकार दिलाए हैं सब कुछ मिला है लेकिन उन जगों पर भी हाइरार्की वैसे ही बनी होई है समझ रहे हैं आप CEO आप गिनाने के लिए दस पांच गिना सकता हैं आप तो हम कही रहे हैं कि राश्पति गिना सकता हैं लेकिन कि नॉर्मलाइज नहीं हुआ है सिच्वेशन सामाने चैनित मुद्ध हो क्या सर वह एक चैनित कटगरी हो जाते हैं तो यह एकदम अपनी जहनियत को साफ करनी चाहिए मैंने मैं मैं अपना मुझे जो समझा हूं मैं आपको नहीं कह रहा हूं कि आप भी ऐसा कीजिए आपक कि ये बड़े हिस्सी को और एक को अन नेसेसरेली बहुत मज्मूत बना रहे हैं । एक को एक्सट्रा sevent कि एक्स्ट्रा ऑथोरिटेटिव अध corrosion कि अ बना रहे हैं है और यहां जो प्रक्रियाएं हैं जो समवैधानिक अप्रावधान हैं। वो जिंडर के मसले पर आगर के बहुत कम्सोर हो जाते हैं मतलब उसका इंप्लिमेंटेशन आपको नजर ही नहीं आएगा तो देखेंगे विभाग खुले वह हैं लेकिन संविधानिक प्रक्रियाओं को जब प्रावधानों को आप देखते हैं तो हर बात के लिए कानून तो है लेकिन उन कानूनों का उलंगन पालन से बहुत जादा है कहे रहा ना कि शादियां छोटी बात नहीं है यह तीन प्रक्रियाँ हैं हमने बताई लेगिं़ शादियां कहां कानून से हो रहे हैं टोटल जो मैरेज है उस मैरेज का कितना परसेंट आपका जो स्पेसल मैरेज एक्ट में रेजटर हो रहा है आप देखिए, Special Marriage Act में जो सबसे ज़्यादा रेइस्टर हो रहा है, वो जो घर में सताय हुए लोग हैं, जिनकी लड़की के माता पिता नहीं मान रहे हैं, लड़का के बाता पिता नहीं मान रहे हैं, और दोनों में ये सामती होगे कि चलो रेइस्टर करवाते हैं, अब साध अब उनकी स्थिती देख रहा हूँ, क्योंकि हम से ये कहा गया था, बचपन से, और अभी भी हम सुनते हैं, हम अपने बच्चों को कह रहे हैं, कि बेटा पढ़ लिख लो, दुनिया सुन्दर होगी, अच्छी व्यवस्ता बन जाईए, पर हमने देखा पढ़ लिए हैं, पढ़ रहे हैं, लेकिन व्यवस्ता में जो हमारी प्रक्रियाएं हैं, उसकी जटिलता बढ़ी है, और उन जटिल व्यवस्ताओं में जेंडर की इस्थिती जस्कीता सही है। अगर हम दोनों की तुलना करें, तो क्या ऐसा दृष्ट सामने आता है क्या कि ग्रामीड छेत्र की महिलाएं अपने नेड़े लेने में ज्यादा सक्षम या ज्यादा स्वाव लंबी होती हैं, शहरी महिलाओं की बज़ाए। अलग अलग तरह की सहुलियते हैं, यूनिफॉर्म नहीं है मतलब, अलग अलग तरह की सहुलियते हैं और जटिलता हैं, अब जैसे शहरों में भी, जैसे दिल्ली जैसे शहरों में, अभी एक, क्या नहीं, दिव्या बालन एक सरकार की एंबेस्टिर है, भारत सरकार की, सौचाले को लेकर जए, सौचाले नहीं होगी तो शादी नहीं करेंगे घर में, ये भी कई जगा, हमारे बिहार में भी, महाराश्च में भी, पुरो पुरो देश में, ओडिसा में, सब जगे हमने देखा, इधर उधर, वो सौचाले बन रहे हैं, और वो गाओं को और वो ज़्यादा हाइलाइट करके बताते हैं कि, खुले में सौचाले मुक्त छेत्र, और उसके पीछे भी लॉजिक जो है, जो दिवारों पे जो वाल रैटिंग होती है, उसमें इस्तरियों को केंद्रित करके, इस्तरियों की सुविधा के लिए वो है, पर हम ये पाते हैं कि, शहरों में, वो इसलिए एक नोशन बना हुआ है, कि गाओं में इस्तरियां या औरतों को बाहर जाना पड़ता है, खुले में, ये एक नोशन बना हुआ है, शहरों के लिए भी, शहरों में मुझे इस तरह के वो बोर्ड बोर्ड लगे नहीं दिखे, लेकिन आप चले जाए, ये किसी रेलवे लाइन के किनारे के जाड़ी बाड़ी भागल होगल से, तो अब हम कैसे कहें कि ये किसकी प्रॉब्लम है, किसकी नहीं है, कोक में मारने जाती करम में, जाती हमारे समाज के बड़ी कड़वे सचाई है, और जाती करम में, जो अगड़े वर्ग हैं, उनकी इस्त्रियां और जो पिछड़े या जो दलित वर्ग हैं, जो गरीब वर्ग हैं, कमजोर वर्ग हैं, उनकी इस्त्रियां, ऐसा लगता है सर कि कमजोर वर्गों की इस्त्रियों को या जो गरीब वर्ग हैं, दलित वर्ग हैं, उनकी इस्त्र यह अलग-अलग छेत्रों में आपको दिखेगा, यह जो आपका हिंदी पट्टी है, जहां होने वाली गतिविधियां या जहां की परमपराएं भारतिये मानली जाती है, तो उस हिंदी पट्टी में आप पाएंगे कि हां, जो गरीब कमजोर, यह दलित, लाचार, मैं दलित के साथ लाचार भी जोड़ रहा हूं, इसमें मुझे बहुत गाली पड़ेगी, लेकिन अमूमन इस्तितियां ऐसी ही है, एक सप्सें बहुत कम है, वो पस्ची मुत्रप्रदेश में सबल हैं, या देश के कुछ हिस्से में सबल हैं, व् जलित को और स्पिसफाइ में कर देता हूं, आज कल लोग एक जगे मुझे टोक दिया, तो मैं मूल निवासी भी कह देता हूं, मुझे कोई निकतनी में साह मत हूं, मूल निवासी, तो मूल निवासीों में लाचारगी की स्थिति है, उन लाचार समुदाये में, जिसमें जाता है उसको आप थोड़ा किनारे करें क्योंकि वहां पर उसकी व्यवस्था थोड़ी अलग होती है अधर्वाइज आप आएं देखें तो क्योंकि कोई अप्शन नहीं है कि जोथ तठयर संस्क्रिंटी करण है वह उस तरह का नहीं है वहाँ पर तो और लेने वह सक्षम है वह की स्क्षम पर जो व्याहे नहीं क्यों सब्सक्रा शहां से करने के लिए सक्षम है को हो एक किस्म की सक्षम उसक्राओं पर जो व्यवहार, जो मोटे व्यवहार हैं, अब दल्लित समुदाय की औरतों पर अत्याचार, जिसको जाती जनित अत्याचार आप कहते हैं, पूरुसों के साथ हो सकता है कि काम करवा लिया जाता हो, दो घंटे जादा, या अलग तरह का वाइलेंस जहिलना पड़ता हो, डिस्क्रिमरेशन जहिलना पड़ता हो, औरतों को जो उनकी औरते हैं, उनको इस सबके अतिरिक्त, जो यौनिक हिंसा गहते हैं, उनका सिकार भी जादा होना पड़ता, और दिल्ली के आसपास आप इस बात को और नोट कराएंगे, हर्याना बहुत नोटोरियस है इसके लिए, और सिर्फ हर्याना मानने नोटोरियस यह यहाँ एक दो केस हुआ हैं, नि तो बाकी है, मनने एक दो केस जो जन्तर मंदर पर आकर के, तक कुछ बात है अभी हमारे हाजीपूर में हुआ है स्कूल के अंदर एक स्टूडेंट को वहीं टीचर्स वगएरे ने ग्यांग रेप करके नाली में फेग दिया कि देल्टा में एक वाल है राजस्थान में जिसका केस काफी सोचल मीडिया पर भी आया है यह बहुत सारी केसे जो आते नहीं मनें वहीं नहीं है जो हमको दिखता है वह बहुत बढ़ा भारत वह है जो नहीं दिखता है उसमें परंतु जो सुविधाओं का मामला है जिसको कहता है कि पढ़ाही लिखाई के साथ थोड़ा एडवानस्मेंट उस एडवानस्मेंट में भी अब हम उत्तर भारत में खास करके हम ये पा रहे हैं कि जो वंच्चित तबका है जो दलित तबका है जो कमजोर तपका है, जो लाचार तपका है, जिसने लंबा समय वंचना देखा है, जेला है, आज उनकी रफ्तार जो है, जीवन को सरल करने की दिशा में जो प्रयास होते हैं, अपर्चुनुटी के तरफ वो ज्यादा तेजी से बढ़ रहा है, वो बहुत सकारात्मक दिखता है, वो ज्यादा खुले हैं, उनकी वो प्रतिक्रियावादी नहीं है, बहुत बात बहुत जल्दी किसी उस पे जो है, निर्णे उनने लेते हैं, उनका टार्गेट है, उनका टार्गेट है यहां को स्वाब लंबी होना है, बहुत दकिया नूस नहीं है, लेकिन ज या जो जो मद्द जाती हैं और मद्द वर्ग इसमें दकियान उसे बहुत जा रहा है बहुत दकियान उसे है एक तो बंचित है और दूसरे कोई फर्क नहीं परता हूँ उनके पास हर तरह के संसाधन है हाला कि जेंडर को ले करके उस घर की चार दिवारी के अंदर ऐसे परिवार में मैं मिला और तो से मिला वो अरत कह रही कि इस घर में पिछले टीन साल से यह टीवी मेरा दोस्त है मैं इसी के साथ सबसे ज़्यादा समय बिताते हूँ और वो अरत आप यकीन मानिए उनके पास हिंदी जानती हैं अंग्रेजी जानती हैं नेपाली जानती हैं भोशपूरी जानती हैं और बांगला जानती हैं पांच भासाइं जानती हैं बिहार की छपरा की है, ओरिजिन, पैदा हुई बंगाल के दाजलिंग में, वहीं पर ग्रेजमेट हुई, बहाशा की पढ़ाई करी, अंग्रीजी बहाशा पढ़ी, क्यूंकि छपरा की है तो घर में भुश्पूरी बोली जाती थी, वो समाज में है, उसलिए वो बांगला ब पढ़ा हिस्सा नेपालियों का है, तो उसने नेपाली सीख लिया, तो वो पांच भासाइं जानती है, ग्रेजवेट है, उसकी शादी जाती के हिसाब से करनी थी, परमपरा के हिसाब से करनी थी, धर्म के बताय रास्ते पर करनी थी, इसलिए उसकी शादी उससे कम पढ़े लिखे लेकिन खोनहार पैसे वाले जमीनदार परिवार से करना था वो छपरा के गाउं में पहुंचा दी गई दाजलिंग के बाजार से शहर से जहाँ पर जुनिटी थी यहाँ से जादा अब वो सिर्फ उसको घर में लाके बंद के रख रख दिया उसके जिम्बे आ गया है घर में काम तीन टाइम भोजन लोगों के कपड़े उपरे की सफाई मसीन है लेकिन मसीन में गुमाना उसी को है निकाल के सुखाना उसी को है मसीन ने जीवन इतना सरल कर दिया कि यह नहीं करना पड़ता है मसीन बाकी सब काम कि रध बहुत नहीं हुआ। मैं ये चीज भारत के लोगों को लाकर बता देना चाहता हूं। अ मुझे हुए सएक्ल से आपने भारत के तमाम हिस्सों के अत्राइं की। हर जगह आपने लोगों को सिक्षित करने की लोगों को बताने की कोशिश की ही होगी जंडर डिस्क्रिमरिशन के बारे में आपके मिले जुलन वो क्या रहे है सर क्या लोग इन बदलाओं के प्रति सकरात्मक दिखते हैं या अभी शायद लंबा वक्त लिया लंबा सफर दे करना है अनों को कि अधिकर मने मैं इसको किसी टाइम फ्रेम में नहीं देख रहा हूं और ना मेरे मन में कहीं यह रक्ति भर भी भ्रम नहीं है धूल बराबर भी कि मेरे गूम लेने से भारत में जेंडर की समुश्या समाप्त हो जाएगी समझ गया ना तो यह तो बिल्कुल ही निकाल देज जहन में से मैं कुछ भी नहीं मैंने पहले का कि यहां है बहुत सारे लोग पहले से कर रहा है कि सबसे बड़ी ताकत है यह जो मोटिवेशन है वह यह है कि मुझे तत्काल लोगों के चेहरे से जबाब मिल जाता है मैं बता तो रहा हूं कि मैंने देश में जितनी विचारधाराई अभी चल रही है यह जन्मानस में जितनी विचारधाराई चल रही है राजनिती में जितनी विचारधाराई चल रही है मैंने सब के साथ बात किये मुझे सबसे नई पार्टी आम आदमी पार्टी के लोगों ने यूपी में मुझे माला पेना दिया मैंने रितंबरा सादू के स्कूल में जाकर के भी बात कर ली समाजबादी पार्टी के कार्याले में भी चला गया कॉंग्रेस के लोगों के पास भी जाके बात कर ली मंदिर में चला गया मजार और मस्जित पे चला गया ठीक है ना मैं सिनेमा हौल पे चला गया बस टैंड पे चला गया रेलवेज स्टेशन पे चला गया स्कूल में चला गया कॉलेज में चला गया आंगन में चला गया किसी जगे से मुझे धक्का मार के बाहर नहीं किया गया तो जब मैं इतनी जगे गया जिस देश में लोग भिखारी को ये खुरपईया देने में जिसको देख रहा है कि उसके सरीर पर ताकत नहीं है मिरा बोज़िंड 피十 ने हां या कोई बीमार है कैसी को सपोस्पोर्ट चाहिए उससे नज़र मोड़ लेते हैं वहाँ उस घर मैं कarolay at a उस उस परिवार में वैसी सोच में घर में कैसे रख लेते हैं और घर में रखते इनियां ये वोजन भी कराते हैं और निकलते समय कि समाज में बात सुनने की जगह आज भी है करने वाला नहीं है ठीक है और बात करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम जो कुछ भी सीखा है जीवन जीने का रास्ता वो तो हम अपने पापा को फॉलो कर रहे हैं हमारे पापा ने वहीं किया जो उनके पापा ने किया कि समय के हिसाब से काम कि मने श्रोट या माध्यम थोड़े इधर उजर हुए क्योंकि दादा के जमाने में खेती ही कर सकते थे ज़्यादा विकल्प नहीं था लग्रें पिता के जमाने में खेती ओर रोजगार और स्वारोजगार का भी उपाय था आज हो सकता है कुछ और हिसाब उसमें जुड़ जाए या घट जाए स्वरूप बदलता रहता है परंपरा में हमारे दादा के समय में धोती चलती थी पतलून पिता के टाइम में आ गया था आज हम सौट्स पहन के साइकिल चलाता है बर्मुड़ा में घुम टाहल लेते हैं ओफिस में काम कर लेते हैं तो परंपराएं बदली हैं ना सुविधा से अपने हिसाब से हमने परंपरा बदली तो यह जो परंपराएं जो आग बंद करके फॉलो की जा रही है उसको तुम छोड़ सकते हैं या नहीं शुरूआत कर सकते हैं नहीं तो यह बातें क्यूंकि हमारे सामने आपसर नहीं है क्या है मनलब आज देश में आप देखें तो बहुत सारे स्रोत नहीं है अब दैनी जा रहा है आप आप वह लाइब्रेरी कुछ या कुछ विश्विद्या ले कुछ संस्थाएं कुछ केंद्र इक चुली वहाँ पर नॉलेज संग्रहित है वह नॉलेज वहाँ पर संग्रहित है वह फिल्ड वर्क करके जो आये हैं वहाँ से पीएजडी करके वहाँ पर नॉलेज वापिस नहीं गया यही हाल है, जेंडर का भी, वो नॉलेज वापिस नहीं गया, उनकी इस्तिती पे किताब लिखी गई, बहुत जगे गया, उनके बीच में नहीं गया, उन परिवारों में चर्चा नहीं हो पाई, जादतर, तो इसलिए हमारे पास कैसे पता चलेगा कि ये भी आप्सन है, मैंने लोगों को हैरत होगी जान करके, लेकिन मैं ये बता रहा हूँ कि अभी भी ऐसे लोग जिन्दा हैं, जो कहेंगे हमने रेल नहीं चड़ा है, हम मोटर नहीं चड़े हैं, लेकिन हम दिल्ली में एसी बस में चलते हैं, बंबई में बिना लोकल के काम नहीं चलता है, और जब ये भी है, तो हमारे घ्यान प्रसार का अस्तर तो होना चाहिए ना कि वहां तक जाएं, नहीं, तो उसमें कुछ है मन है, उसमें कुछ दिक्कत है, वो जाने रहे बात, लोग चाहते हैं, वो भी चाहते हैं, उनको पता ही नहीं है, उनको जब पताल तो अर्य वो सॉरी सर, I had no idea. Now I came to realize that why my relationship is in such a bad shape. And I am sure I am going to recover it. क्यों? क्योंकि वो मान के चल रहते हैं, वो अपने girlfriend से इतना उम्मीद कर सकते हैं, जिसको कि हम आएसे थोड़ा और उस लहजे में हम कहता हैं कि हाँ, taken for guaranteed वाली बात, तो यह मानते हैं इतना कर सकता हैं. लेकिन उतना ही अब वो अगर अपेक्षा उधर से हम नहीं बरदास्त कर पाते हैं, और यह ऐसा करते हैं, हम है मतलब जैसे कहता हैं कि spaces का उलंगन तो है ना, क्यों मने यह जगड़ा क्यों है, आप किसी के space में कबजेदारी कर रहा है, problem तो वहीं से start हो रही ना, तो gender की समस्या अलग थोड़ी है, gender में भी तो वही बात है ना, आप देखना चा कर रहे हैं, कि उसके इर्द ग्रद क्या है, उसका क्या है, कियो उसका होना क्यू चाहिए, यह तो हमारे ठीक लगता है, आज़ादी मतलब यह नो हम 11 बज़ता, कोई दिक्कत नहीं है, यह, हम हम ए, रढ़क्यों को सुरक्ष, उनकी सुरक्ष का इंतजाम किया जाना आप अगर रस्ते पर सीधे चले जा रहे हैं आपको तक कर नहीं सकते आपको दिख रहा है ठीक से आपको तक कर मानने जरूरत क्या है तो जब आप तक नहीं मारेंगे तो हम घबल से गुजर हैं तो हमको क्या प्रॉब्लम हो जाएगी तो प्रॉब्लम दुवाँ ओगी ना जब हम लाइन क्रोस करेंगे पी लेखा से आगे ना जाएं मेट्रो में कहते हैं ना कि पी ली रेखा से आगे जैसे ही आप पी ली रेखा क्रोस करते है तो हमारी आदत है पीलियी रेखा को क्रोस करने के चलने के नहीं क्रोस करने और इसको période calm करता है इसको वैदता कौन परदान करता है हमारी परंपरा हमारी सिक्षा विवस्थफा आज भी आप देखिए जो फैमिली का नगे प्रिवार को फोटो परिव का परिचे करता है मा पापा भाइ बहन ये चार की फैमिली ऐसल आथा-दादी निकल चुक ए ना-ना निगाए भाए है बुवा फुफा नहीं है, मा मा भी नहीं है, तो आपने एक community को तो विलुप्त कर दिया उदर से जो पुरा वो था, मातर प्रक्ष का जो साइड होता है, वो पूरी तरह साफ है, चाचा कहा है, लेकिन मैं जो वो कर रहा हूँ कि उस फोटो में, वो चार माता पिता और भाई बहन के जो फोटो है, उन फोटों के ड्रेसिंग देख लीजे आप, मम्मी साड़ी में ही है, किसी किताब में आपको हो सकता है, आज कि किसी किताब में दिख जाए, कि वो मम्मी हिंदुस्तानी जोस में है, उसमें कहीं साइड दुपट्टा में जाए, तो में जाए, वो सलवार सूट, तो माता आज भी सारी में, पापा के कपड़े बदल गए, ये किताब बता रहा ह पाव-पाव पे जाते हैं बम्मी की रूटी गोल-गोल इस तरह के राइमस बच्चों को हमी रटवाते हैं मोबाइल पे बहुत सारे आप्स आ गए हैं राइम वाले इसे करते हैं तो बच्चा जो आच्छा है मैंने का वह गर्दन हिलाता है उसी राहे मिस पर उससे क्या उम्मीद करेंगे आगे जाके क्या करने वाला है कि इसलिए कि यह जो यात्रा है इस यात्रा का मक्सद कि मैं फिर सबस्ट करता हूं इसका मक्सद सिर्फ यह है कि एक ऐसी कि आध्यन यात्रा है जिसका का की जो भी हद्यन के दोरान जो सीख सीखा है यह जाना है वह वहें पर शेयर भी कर दिया लोग हमारे मित्र यह उम्मीद करते हैं कि मैं कोई किताब लिखूंगा उम्मीद करते हैं कि मैं कोई किताब लिखूंगा और क्योंकि मैं लेखा कूं बिना लिखे रह नहीं सकता हूं या पीछे लिखा इसलिए उमीद बन गई है परन्तु ग्यान का ये भी तो तरीका है ना कि कि जो हम पढ़े हैं आप से आपे के सामने शेयर भी कर लें आप ही से सीखे हैं और इस प्रक्रिया का मैं गहरा अभाव पाता हूँ और मैं ये नहीं कहूंगा कि मैं बड़ा कॉंट्रिब्यूट कर रहा हूं इसमें नहीं क्यूंकि सीखना तो है इस दौर में मैं खुद भी सीख रहा हूं तो मैं किसी के उपर कुछ कर नहीं रहा हूं मैं ग्यान नहीं बात रहा हूं मैं सिक्षा नहीं बात रहा हूं इतना ग अब 18,000 किलोमेटर की तीन साल की यात्रा में 5-1 लाख लोगों के साथ हमारा समवाद हुआ है और हम यह मानते हैं कि जो लोग जब बाचीत में हम आते हैं और कोई विशाय जब हमको ठीक लगता है तो खुद दक से मित नहीं रहते हैं कोई अच्छी किताब पढ़ लेते हैं तो किसे से सेर करते हैं लिखना जानते हैं तो रिव्यू लिखते हैं नहीं कोई फिल्म देखते हैं तो रिव्यू लिख देते हैं या बात कर लेते हैं तो ऐसे किसी इंट्रेस्टिंग आदमी से मिलते तो उस आदमी से आप किसी और से मिलवा भी लेना चाहते हैं किसी इंट्रेस्टिंग और से मिलते हैं किसी लड़की किसी लड़के कोई दोस्त मिल जाता आपको जीवन में और इंट्रेस्टिंग है और आपको लगता है कि सिर्फ इन तक या हम तक नहीं है तो आप तीसरे को पहुंचा देंगे तो मैं यह मानता हूँ कि इस बात चीत इस प्रक्रिया में बहुत सारे लोग सामिल हो गए और फीजिकली भी दो हजार अठारह तक हम चलने वाले हैं तो दो हजार अठारह तक हम जहां भी पहुंच पाएंगे जहां तक उन सब जगे से कुछ लोग जो आज भी संपर्क में हैं समवाद में हैं एक्छुक हैं दिल्चस्पी बरकरार है वो सब फिर हम लोग एक जगे एक अठा होंगे समापन के दोरान और हम लोग अलग चीजों पर बात कर रहें अभी तो हमने प्रक्रिया पर बात की है यह मानस बंता कैसे है कि दो मिनिट में कर दिजाब लेके दोड जाते हैं है कई कुछ हम इसतरह की बात कर रहे हैं ऐसी कुछ सी यह प्रस्न है 5 है कहां से होता बलातगार की प्राट वाध्कार की पाड़ साला कहां ब्रून में मारना कहां सिखाया जाता है, वह गुरु जी कौन है, जो छेड़ना सिखाता है, लेज हम जानते हैं कि बैलून में पाणी भरके, हम यहाँ पे अपने बच्चे को पकड़ा देते हैं, होली पे पटक देते हैं, तो बच्पन में पटकेगा तो थोड़ा-पड़ा अगर फुल्जरी और बड़ा वाला छोड़ना चाहिए तो दिक्कत आपको आएगा कि कान में आवाज आ रही है बंद करो आप यहां बंद करो न तो अब हम उस पर बात करेंगे कि विबिन प्रक्रियाओं से गुजर कर जेंडर की जो एक समझ पैदा हो गई जेंडराइजिस कि प्रक्रिया को समझ ले गलत सही जैसा भी समझा कि उजच साफ हैसला करेंगे कोई होंगे घुम टैल रहे होंगे समाज में वो करेंगे लेगन अभी तक कोई जच साफ ऐसा नहीं मिले जिसने गरदन में हाथ लाए गाओ कि यहां से तुमने गलत बात कही है यानि मैं मैं म समान कैसे होता है अब जेंडर के व्यवहारों को प्रभावित करने वाले दूसरे प्रक्रिया खेती बिगड़ी और तै करने का वक्त आया कि पौस्टिक किसको खाना है पानी आया घर में तीस या बीस या पंदरह गड़ी तीन किलोमेटर पांच किलोमेटर से सिर्पे ढोके और पता चला कि पहले तीन गड़ी से वहाँ पे बैठा हुआ उस घर का मुखिया नहा लिया और किसी दिन जो गगड़ी लेकर के आने वाली अगर वो बीमार पड़ गई तो वो बच्चे वे पानी से नहाएगा या उस दिन नहीं नहाएगा या उस दिन जगड़ा होगा हेल्थ फैसलिटी किसको देना है अगर ताई करना हो कैसे ताई करेगा स्कूल में भेजना है बच्चे को अब बारवी पास कर लिया है हमने अपने अपने अरोस पड़ोस में देखा कि बारह बच्चे ने पास कर लिया बेटी ने भी यो बेटे ने भी दिल्ली भेजना है पढ़ने के लिए पूना भेजना है तो हमको हमारी पड़ोसन बता रही है कि छोटू का एड्मिशन जो है मैसूर में करवा रहा है उसकी बड़ी ब ये चीजें फिर हम रिकठा होने पर बात करेंगे अभी तो ऐसे लोग जो जिन्होंने जन्डराइशन की प्रक्रिया को पकड़ी अब वो सब मिलके इन प्रॉसेस को चैलेंज करेंगे राकेश जी आपने हमें समय दिया हम से इतने सारी बात हैं कि तमाम उठ्धों के ओपर इसके लिए बहुत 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 शुआ करेंगे अबको तेड हम्ली की तरफ से आपको बहुत बहुत का मना है आपके मिशन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देजिए